आज हम बनाएँगे ताज़े हरी मटर का एकदम नया नाश्ता जो आज से पहले आपने नहीं कभी बनाया होगा। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या लगेगा। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आइए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने एक कप ताज़ा हरी मटर लिया है। आपके पास फ्रोज़न मटर है तो वो भी आप ले सकते हैं। इसे हम एक मिक्सी के जार में डालेंगे। इसे हमें एकदम महीन सा पेस्ट बनाना है, पीस के तैयार करना है। तो हमने पीस लिया है। ये देखिए एकदम पतला सा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। पानी का यूज़ नहीं किया था हमने। अब यहाँ पर एक बड़ा सा बॉल लेंगे, बाउल लेंगे, उसके अंदर हम सारे मटर के पेस्ट को डाल देंगे। पीसते समय आप लहसुन और अदरक का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें बारीक बारीक काट कर मटर के साथ ही पीस लीजिए। अब इसके अंदर जाएगा एक कप Suji, मोटी वाली या पतली वाली जो भी आपके पास है। अगर ज़्यादा मोटी वाली है तो मिक्सी के जार में डालकर एक बार चला लीजिए, थोड़ा सा बारीक हो जाएगा। दो हरी मिर्च कटी हुई, एक प्याज बारीक कटा हुआ डाल देते हैं, आधी शिमला मिर्च कटी हुई डाल देते हैं इसके अंदर। सब्जियों में जो आपको पसंद है वो सब्ज़ी आप बारीक बारीक काट कर ले सकते हैं। अब यहाँ पर एक गाजर को मैंने काट कर ले लिया है, इसे भी इसमें ऐड कर देते हैं। टेस्ट के अनुसार नमक डाल देते हैं। नमक आप अपने अनुसार डालिए। अब एक छोटी चम्मच amchoor powder डाल देते हैं। amchoor powder नहीं है तो आप यहाँ पर नींबू का रस डाल सकते हैं और थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल देते हैं। और यहाँ पर अब जाएगा इसके अंदर आधा कप खट्टी दही, खट्टी मिट्टी जो भी दही आपके पास है आप वो ले सकते हैं। आधा कप पानी डाल देते हैं। अब इसको हम मिक्स करेंगे चम्मच से। इन सबको अच्छी तरीके से मिलने तक मिलाना है। इसे मिक्स करने के लिए बड़ा बर्तन ज़रूरी होता है, नहीं तो ये गिर जाता है, क्योंकि थोड़ी-थोड़ी सब्जियाँ बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। आप इसमें बीन्स ले सकते हैं, ब्रोकली ले सकते हैं, पत्ता गोभी भी ले सकते हैं, गोभी भी ले सकते हैं बारीक बारीक काट कर। जो भी सब्जियाँ आपको पसंद लगे वो सब्ज़ी आप इसमें बारीक काट कर डाल सकते हैं। तो थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। गैटर, बैटर अभी हमारा गाढ़ा लग रहा था।
तो अब बैटर की कंसिस्टेंसी ठीक है, इतना ही रखना था, ज़्यादा पतला नहीं बनाना है बैटर। अब इसे हम ढक कर 20 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देते हैं। इसके बाद देखेंगे 20 मिनट हो चुका है, Suji हमारी सेट हो गई है फूल कर। एक पैकेट इनो डाल देते हैं इसमें, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर लेते हैं। इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना है, इनो सारे बैटर के अंदर चले जाए, जिससे अच्छी तरीके से मिल जाए। ये मिल चुका है। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने मोल्ड रखा है अप्पम मेकर। इसके अंदर थोड़ा थोड़ा दो तीन बूंद तेल डाल देते हैं। सभी मोल्ड के अंदर तेल डाल देते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे तिल। नाश्ते में तिल हल्का सा डालकर बनाइएगा, टेस्ट में बहुत अच्छा आता है और देखने में भी बहुत सुंदर लगता है। तो आप इसकी जगह पे राई भी ले सकते हैं, सरसों भी ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद है, जो भी आपके साथ है, पास है। तो अब थोड़ा थोड़ा बैटर इसमें फिल करेंगे सभी मोल्ड के अंदर, एक एक चम्मच, बहुत ज़्यादा नहीं भरना है, हल्के हल्के भरने हैं। तो हमने सारे मोल्ड में फिल कर लिए बैटर। अब ढक कर इसको तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। तो तीन मिनट हो चुका है दोस्तों। अब एक बार इसको देख लेते हैं। तो सारे मैंने पलट दिए हैं, अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक सिक चुका है। अब दूसरी तरफ भी सेक लेते हैं, इसे ढक देते हैं। तो अब देख लेते हैं दूसरी तरफ हमारा appe बहुत अच्छे तरीके से सिक गए हैं। एकदम मज़ेदार नया नाश्ता है ये हरी मटर का। तो निकाल लिए और दूसरा भी बैच इसी तरह हम सारे बनाएंगे। हल्के हल्के तेल लगा देंगे ऊपर से। अब इसको पलट देते हैं। सावधानी से पलटिए, ये थोड़े से टूटने भी लगते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। ये देखिए, आराम से चम्मच लगाकर इसको पलटने हैं। आप हल्की फुल्की भूख में, सुबह के नाश्ते में, शाम के चाय के साथ नाश्ते में आप इसे बनाकर खा सकते हैं, जो बच्चों बड़ों को सभी को बहुत पसंद आता है। अब इसे ढक देते हैं, एक बार फिर इसे देख लेते हैं। अब तो दूसरी तरफ भी सिक सिक कर तैयार हो गया है अप्पा। इसी तरह हमारे सारे appe बनकर तैयार हो गए हैं। तो recipe पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट recipe में। Bye bye.